दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं apple के AirPods Max के बारे में, जो कि आपका कल लॉन्च हो चुके हैं। अभी हम लोग देखेंगे साठ हज़ार रुपये के जो हेडफोन है ये ये कितना अपनी वैल्यू को जस्टिफाई कर रहे हैं, मतलब क्या कुछ आपको अलग देखने को मिलता है, क्या स्पेशल देखने को मिलता है, किसके लिए है, मतलब किसको लेने चाहिए, किसको नहीं लेने चाहिए, किसको अवॉइड करने चाहिए, सभी चीज़ों के बारे में हम लोग बात करेंगे और मेरे क्या ओपिनियन है वो भी मैं शेयर करने वाला हूँ। तो इससे पहले हम वीडियो में आगे बढ़े, आप जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को subscribe कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए चैनल पर नए हैं तो। हेलो दोस्तों, मेरा नाम rishabh verma, आप देख रहे हैं tech asur. तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अगर बात करें इन हेडफोन्स के बारे में, यानी कि apple के AirPods Max के बारे में, तो ये आपका Apple AirPods pro के बाद आए तो प्रो मैक्स नहीं है इनका नाम, सिर्फ मैक्स है, क्योंकि हेडफोन्स हैं वो आपके ईयरफोन्स हैं, ईयरबड्स हैं। अभी अगर बात करें हेडफोन्स के बारे में कि आपको लेने चाहिए नहीं चाहिए, तो बहुत ज़्यादा एक क्विक क्वेश्चन हो जाएगा कि मतलब आपको लेने चाहिए या नहीं लेने चाहिए। ये सीधी सीधी चीज़ नहीं है, ये डिपेंड करता है कि आपका यूज़ कैसा है, आपको सच में इनकी ज़रूरत है या नहीं है, वो चीज़ भी आगे की है। पहले बात करते हैं कि इसके प्राइस में क्या क्या चीज़ आ जाएंगे। देखिए इसके प्राइस में आपको ईजिली आईफोन जो आपका मिनी है, ट्वेल्व मिनी है, वो थोड़े से पैसे और डाल के वो आ जाएगा। या आपकी काफ़ी सारी चीज़ें, आपका एट्टी आ जाएगा, मतलब किसी को अगर एंड्रॉइड पसंद है तो वो भी आ जाएगा इसके अंदर, और मतलब काफ़ी सारे आपके पैसे बच भी जाएंगे। तो मतलब ऐसा नहीं है कि इसके अंदर आपको सिर्फ हेडफोन मिलने वाला है, आप इसी प्राइस रेंज में आप बहुत सारी चीज़ें खरीद सकते हैं। पर हाँ, जिसको हेडफोन चाहिए और apple के चाहिए उनको ये मिल जाएंगे, तो वो चीज़ अलग है। अभी हम पहले बात करते हैं इसके डिज़ाइन के बारे में। देखिए मैं सभी चीज़ें आगे बात करने वाला हूँ, पहले थोड़ा सा डिज़ाइन और स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करें इसके डिज़ाइन के बारे में, तो इसके अंदर आपको जो ईयर कप्स मिलते हैं वो आपके एल्यूमिनियम के मिलते हैं, यानी कि जो आपके कान के ऊपर रहने वाले हैं आपके ईयर कप्स, वो आपको एल्यूमिनियम के मिलते हैं, यानी बॉडी एल्यूमिनियम की है, इनकी प्रीमियम फिनिश के साथ में है। इसी के साथ जो वो कनेक्ट करता है वो आपका यूनिक सस्पेंशन सिस्टम बोल रहा है इसे, ये apple एक यूनिक सस्पेंशन सिस्टम है। अभी मैं उसे बोलूँगा आपका, आप देख सकते हैं उसके अंदर, जैसे आपने कभी देखा होगा Ball Head होता है, मतलब कि आपका किसी भी Tripod के ऊपर लगता है Ball Head, जिसके अंदर आप अपना Camera अटैच कर सकते हैं, अपनी रिंग लाइट अटैच कर सकते हैं। ऐसा आपका सिस्टम होता है जिसके अंदर आपका जो मेन ऑब्जेक्ट है उसे आप अलग अलग मतलब एंगल्स में सेट करके फिक्स कर सकते हैं, घुमा सकते हैं, बोल सकते हैं, उसके अंदर बॉल होती है। तो वैसा सा ही कुछ आपका सिस्टम है जो कि आपका हर एक इंडिविजुअल, आपका मतलब दो आपके जो ईयर कप्स हैं, दोनों इंडिविजुअल ईयर कप्स को अकॉर्डिंगली मूव करने में हेल्प करते हैं। किसी भी एंगल में उसे आप कर सकते हैं, पूरा भी घुमा सकते हैं, साइड में रख सकते हैं, तो इस तरीके से उसे आप घुमा सकते हैं दोनों ईयर कप्स को इंडिविजुअली। तो वो चीज़ अलग है कि मतलब किसी का अगर कोई मतलब फेस स्ट्रक्चर अलग है, ईयर्स मतलब बड़े छोटे हैं, तो मतलब उनके लिए वो सब चीज़ें आप देख सकते हैं कि मतलब उसे अलग तरीके से मूव कर सकते हैं। इसके अलावा बात करें अगली चीज़, जहाँ पर ये कनेक्ट होते हैं वहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक आर्म्स मिलते हैं। अभी टेलीस्कोपिक आर्म्स को मैं सीधे से आपको समझाऊं तो आपने कभी हाइड्रोलिक्स देखी है, तो जिस तरीके से हाइड्रोलिक्स काम करते हैं इसी तरीके से आपका ये आर्म्स काम करते हैं कि मतलब आपको अगर साइज छोटा बड़ा करना है तो आपको एक स्मूथ फिनिश मिलेगी, एक स्मूथ एक्सपीरियंस मिलेगा, जिसमें आपका ये छोटा कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं। तो वही हाइड्रोलिक्स से कह सकते हैं इंस्पायर्ड है ये आपका डिज़ाइन।
इसके अलावा वही चीज़ जो है आपकी उसके ऊपर जहाँ पर ये एंड होता है, यानी कि जहाँ पर आपका हेडबैंड आ जाता है, यानी कि जो हेडबैंड वाला पूरा स्ट्रक्चर है आप देख सकते हैं ऊपर की साइड, वो पूरा उसके जो फ्रेम है वो आपका स्टेनलेस स्टील का है, यानी कि उसमें प्रीमियम चीज़ डाली गई है, स्टेनलेस स्टील है जो कि लाइट वेट है, प्लस वो प्रीमियम भी लगता है। प्लस उसके जो अंदर वाला पोर्शन है वो एक कोई फैब्रिक टाइप कुछ है जिसे ये बोलते हैं आपका निट मैश बोल रहे हैं लोग, तो वो चीज़ जो है वो आपका कह सकते हो उसमें काफ़ी सारा ब्रीदिंग स्पेस दिया, यानी कि जो ब्रीथेबल है जो वो फैब्रिक है, जिससे कि आपने बहुत बार देखा होगा जो हेडफोन होते हैं ऊपर पर कुशन लगा होता है जो कि उसके नीचे थोड़ा सा मतलब कह सकते हैं पसीना आ जाता है या फिर मॉइस्चर आ जाता है, जिस वजह से मतलब थोड़ा सा अजीब लगता है वो चीज़। तो इसमें आपका वो नहीं है, इसमें आपको ये ब्रीदिंग आपका दी गई है जिससे कि वो ठीक रहेगा। अभी मैं जस्टिफाई नहीं करूँ डिज़ाइन को, मुझे पर्सनली पसंद आया क्योंकि आप लोग, मैं शर्त लगा सकता हूँ आपने कभी ऐसा कोई डिज़ाइन नहीं देखा होगा, मतलब मैंने खुद ने नहीं देखा है तो मैं आपसे ही बोल सकता हूँ कि ऐसा कोई डिज़ाइन तो मैंने किसी भी हेडफोन का नहीं देखा है, क्योंकि टोटली आपका कह सकते हैं रीडिज़ाइन किया गया किसी हेडफोन को, और अभी apple ने लेकर आया तो उसे पूरा डिज़ाइन किया अभी। और हाँ, डिज़ाइन से ही याद आया, अगर आपने airpods pro देखे हैं तो उसके अंदर बहुत सारा क्रिटिसिज्म मिला उन उन ईयरफोन्स को, ईयरबड्स को, पर सबसे ज़्यादा पॉपुलर ईयरबड्स भी वही हैं और सबसे मतलब बहुत सारे लोग खरीदते हैं उन्हें। तो वो चीज़ अलग है, apple डिज़ाइन लेके आता है और इसे भी काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी में रहने वाला है, ऑलरेडी आ चुका है और इसके साथ साथ लोग पसंद भी कर रहे हैं और काफ़ी लोग खरीद भी रहे हैं। अभी वो चीज़ अलग है, पहले बात करते हैं वापस से इसी के डिज़ाइन के ऊपर आते हैं। फिर बात करें इसमें कलर्स की, तो देखिए कलर्स में आपको पाँच कलर मिल जाएंगे जो कि हैं आपके space grey, silver, green, sky blue और आपका पिंक। इसमें आपको पांच कलर मिल जाते हैं। और इसी के साथ बात करें अगर हमने जो बात की थी हमारे ईयर कप्स की, तो उसके अंदर आपको जो कुशन मिलता है वही आपका सेम फैब्रिक यूज़ किया गया है, जो कि अकूस्टिकली आपका कह सकते हैं बैलेंस्ड है आपका। अभी एकॉस्टिक फॉर्म अगर आपने सुना होगा, जो कि आपका जो साउंड होती है उसको ब्लॉक करता है, तो वही इसमें चीज़ यूज़ की गई है, वही कह सकते हैं उसी तरीके से बनाया गया है इसे। जो फॉर्म है जो आपका कह सकते हैं आपके जो ईयर कप्स होते हैं, जो अंदर की साइड आपके फॉर्म होता है जो आपके कान में साउंड को रखता है, उसे इस तरीके से डिज़ाइन किया गया। प्लस वो मैग्नेटिक है आपका, यानी कि अगर वो निकालना है तो इसे मैग्नेटिकली निकल जाएगा और वापस लग भी जाएगा। जैसे मतलब थोड़ा अलग डिज़ाइन है, मैंने ऐसा कुछ नहीं देखा पहले कभी। जैसे आपका airpods pro के अंदर भी था, आपका छोटे से आपके ईयर कह सकते हैं बड्स होते हैं जो आपके निकल जाते हैं, आपका जो रबड़ होती है वो आपका निकालने में टाइट था बहुत ज़्यादा, मैंने खुद से भी आपका यूज़ करके देखा था, पर जब हम वापस लगाएंगे तो हल्का सा ऐसे लगा के ऐसे दबाना है वो लग गया, पता भी नहीं चलता, मतलब ऐसा वाला डिज़ाइन। तो वही चीज़ में है कि मैग्नेटिक वाला है तो कुछ अलग है, क्लिक साउंड आती है आपकी अच्छी चीज़ में, आप वीडियो में देख सकते हैं, काफ़ी सही लगता है वो। प्रोमो देख लीजिए, वैसे तो मैंने वीडियो लगाई है आपकी। फिर इसके बाद बात करें कुछ बाकी चीज़ों की, तो इसके अंदर आपको अच्छी खासी सील मिल जाएगी, यानी कि ओवर ईयर हेडफोन्स तो हैं ये, और अच्छी खासी सील के साथ आ जाएंगे। अभी बात करें थोड़ी सी स्पेसिफिकेशन की, यानी कि क्या क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या कुछ स्पेशल देखने को मिल रहा है। तो देखिए बाकी चीज़ों की बात करते हैं, तो इसके अंदर आपको दो एच वन चिप मिल जाएंगे। अभी एच वन चिप के बारे में किसी को नहीं पता है तो बता देता हूँ। देखिए एच वन चिप जो है इनके जो इकोसिस्टम है apple के सभी डिवाइसेस को, उनको आपस में कम्युनिकेट करने में काफ़ी हेल्प करता है। अभी जो airpods हैं आपका airpods pro है या airpods फर्स्ट जनरेशन हो सेकंड जनरेशन हो, वैसे उसमें अलग चिप थी आपके फर्स्ट में, पर इसके अंदर आपका एच वन चिप है जो कि आपका, आप कभी भी ऐसे लिड ओपन करते हैं अपने ईयरफोन्स की तो वो आपस से एक कह सकते हैं एनिमेशन आता है, आपने देखा होगा, और वो कनेक्ट हो जाता है। मतलब आपको सिर्फ कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ लिड ओपन करनी है, एनिमेशन आएगा, कनेक्ट हो चुका है वो। तो वो आपका कह सकते हैं वही चीज़ है जो एच वन चिप करवाती है। हमारी जो इनकी वॉच है उसके अंदर भी होता है, मतलब सभी चीज़ों के अंदर है ये, नए वाले जो फोन्स हैं, नए वाले लैपटॉप है, मतलब मैकबुक है, उनके अंदर भी है। इससे ये सारे के सारा जो इकोसिस्टम आपस में कनेक्ट कर सके, आपस में कन्वर्सेशन कर सके या बोल सकते हैं आपस में कनेक्ट रह सके, तो वही चीज़ है वो इसके अंदर आपको दो मिल जाती हैं, दोनों आपके इंडिविजुअल आपके हेडफोन के अंदर जो आपके ये स्पीकर हैं दोनों तरफ आपका कप्स के अंदर। एक बात करें अगली चीज़ की तो इसके अंदर आपको नाइन माइक्रोफोन मिलते हैं। नाइन माइक्रोफोन किस चीज़ के लिए होगा? अभी नौ माइक्रोफोन एक ही हेडफोन के अंदर, थोड़ा अजीब लगता है ना। वो आपका है नॉइस कैंसिलेशन के लिए, आठ तो आपके नॉइस कैंसिलेशन के लिए, एक आपका सिंपल कॉलिंग के लिए, यानी कि आपको अगर याद होगा airpods pro का तो उसके अंदर दो माइक्रोफोन मिलते हैं जो कि एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन के लिए। अभी एक्टिव और पैसिव दोनों को मैं समझा चुका हूँ, वीडियो आपको ऊपर मिल जाएगी कार्ड में, अगर आपको देखना आप जाके देख सकते हैं कि एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन और पैसिव नॉइस कैंसिलेशन में क्या अंतर है, क्या होते हैं, ये किस चिड़िया का नाम है, वो मैंने समझाया, आप देख सकते हैं जाके। बाकी बात करते हैं इसके अंदर आपको एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन मिलता है, जिससे कि आपका जो चारों तरफ से साउंड आ रहा है, मतलब कि वो डिटेक्ट करेगा, वो मैनेज करेगा कि कहाँ से सारा साउंड आ रहा है और उसके बाद उसको ब्लॉक करेगा, ठीक है। ये एक्टिव मतलब कि रियल टाइम में काम करती है ये चीज़ और आपको बाहर की कोई भी साउंड नहीं मिलती। और ये चीज़ आपकी क्वेश्चंस तो हेल्प करते हैं, पर ये जो एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन में आपके Mic होते हैं ज़्यादा हेल्प करते हैं ये, और आपको काफ़ी एक अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है। पर इसी के साथ साथ इसमें आपको एक बटन भी मिल जाता है फिर एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन से आपका ट्रांसपेरेंसी मोड में जाने के लिए, जिससे कि आप उसे एक बार क्लिक करेंगे तो आप ट्रांसपेरेंसी मोड में चले जाएंगे और आपको बाहर की साउंड भी आएगी और अपना म्यूजिक भी सुनाई देगा, जिससे कि आप देख सकते हैं एनवायरनमेंट में क्या चल रहा है और आप काफ़ी अच्छे तरीके से फिर भी अपने म्यूजिक को एंजॉय कर सकते हैं। इसके अलावा बात करें अगली चीज़ की तो इसमें आपको स्पेशल ऑडियो का ऑप्शन भी है, यानी कि स्पेशल ऑडियो क्या है अभी, स्पेशल ऑडियो इनका थिएटर लाइक एक्सपीरियंस है, जो कि इसके अंदर आपको एक्सेलेरोमीटर आपका जायरोस्कोप दोनों मिल जाते हैं। अभी देखिए हेडफोन के अंदर एक्सेलेरोमीटर और आपका जायरोस्कोप सेंसर आपको किस लिए दिए गए हैं, इनका जो काम है वो है आपके जो मतलब आपकी जो हेड मूवमेंट है, आप लोग अभी कुछ अगर कुछ इंजॉय करते हैं हम लोग तो हमारी हेड मूवमेंट होती है ऐसे ही, मान लो हम लोग कोई एक्शन मूवी देख रहे हैं अपने फ़ोन के अंदर, तो मतलब हमारा ऐसे करके सर इधर जा रहा है इधर जा रहा है, मतलब हम थोड़ा सा उसे कह सकते हैं अगर हम ज़्यादा फील के साथ देख रहे हैं, मतलब ज़्यादा उसमें घुस चुके हैं मूवी के अंदर किसी भी एक सीन के अंदर, तो हमारी हेड मूवमेंट होती है उस टाइम पे। तो उस एक्सपीरियंस को ज़्यादा इन्हेंस करने के लिए, उसे कह सकते हैं उसका डेटा कलेक्ट करने के लिए हमारे हेड का ये काम करेंगे सेंसर। इन सेंसर्स के बारे में भी मैंने समझाया अलग वीडियो के अंदर, आप नहीं देखे अब जाके देख सकते हैं इनका क्या काम होता है पर्टिकुलरली, तो वो चीज़ समझाई है मैंने। तो ये भी आपको इसके अंदर मिलता है, जिससे कि आपका एक्सपीरियंस और ज़्यादा बढ़ जाता है। इसके अलावा बात करें तो इसके अंदर आपको एक डिजिटल क्राउन भी मिलता है। अभी जो डिजिटल क्राउन है आपने देखा होगा apple की जो वॉच है, apple वॉच के अंदर आपने देखा होगा साइड में एक छोटा सा बटन होता है जो ऐसे क्राउन होता है, वो घूमता भी है और उसे प्रेस भी कर सकते हैं। तो वही डिजिटल क्राउन इसके अंदर भी दिया गया है, जो कि मल्टी फंक्शनल बटन भी बोल सकते हैं हम उसे। अभी उसकी हेल्प से आप वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं, अपने जो ट्रैक्स हैं उनको कंट्रोल कर सकते हैं, आगे पीछे जा सकते हैं, प्ले पॉज कर सकते हैं, कॉल रिजेक्ट कर सकते हैं, कॉल अटेंड कर सकते हैं और आपका सीरी को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो ये भी सभी चीज़ें वो सिंगल आपका क्राउन कर सकता है और बहुत ब्यूटीफुल इसे डिज़ाइन किया गया, बनाया गया, तो बहुत अच्छा लग रहा है। वो बहुत मिनिमल अप्रोच है पूरे हेडफोन की, तो वो चीज़ भी इसके अंदर मिलती है। बात करें अगर इसी चीज़ की तो मतलब साउंड की बात करें तो बैटरी लाइफ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है। बीस घंटे की बैटरी लाइफ मिलेगी इसके अंदर आपको, यानी कि बीस घंटे तक कंटिन्यूसली आप सुन सकते हैं, वो एक काफ़ी सही चीज़ है। तो यही सब है इसी हेडफोन के अंदर। भी बात करते हैं किसको लेना चाहिए किसको नहीं लेना चाहिए। तो देखिए टोटली आपके ऊपर है। आपको सच में अगर लगता है कि आप लोग सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ स्पेंड करके एक हेडफोन खरीदना चाहते हैं तो आप खरीद सकते हैं, इसमें इतना सोचने की बात नहीं है। और अगर बात करें आप लोग को सोचना पड़ रहा है कि मैं इतने में ये भी ले सकता हूँ, मैं इतने में ये भी ले सकता हूँ, इतने में तो और भी चीज़ें आ जाएंगी मेरी, तो इसका मतलब वो आपके लिए नहीं है, क्योंकि ये उन्हीं लोगों के लिए है जो मतलब स्पेंड कर सकते हैं। अभी ऐसा नहीं कि पहली बार कोई हेडफोन या कोई ऐसा डिवाइस इतना ज़्यादा महंगा आया है, और भी डिवाइस आते हैं, जैसे सोनी का भी हेडफोन एक थर्टी थाउजेंड का आता है, वन थाउजेंड मतलब एक्स करके कुछ है, मतलब एग्जैक्टली नाम नहीं याद मुझे, पर हाँ वो उस बजट रेंज में द बेस्ट आपका हेडफोन है जो आप लोग खरीदते हैं, बहुत सारे लोग खरीदते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि उससे ऊपर कुछ नहीं आता, एक लाख के ईयरफोन्स भी आते हैं, ठीक है, मतलब जो ईयरबड्स होते हैं, छोटे छोटे ईयरबड्स होते हैं, तो पच्चीस हज़ार वाले apple के कुछ नहीं है वो, वो तो अब उनके प्राइस भी कम हो गए। तो ऐसा नहीं है कि डिवाइस आते नहीं है, पर हाँ वो है कि उनकी ऑडियंस अलग होती है, उनकी अप्रोच अलग होती है। मतलब कंपनी ने कुछ बनाया तो उसकी अप्रोच अलग है, उसने एक अलग ऑडियंस देखी है जो उसको खरीदेगी। अभी मिक्स आपके कह सकते हैं रिव्यू मिल रहे हैं, मिक्स आपके लोग बोल रहे हैं कि हमें चाहिए किसको नहीं चाहिए, बहुत सारे लोग खरीद भी रहे हैं, बहुत सारे लोग नहीं भी खरीद रहे हैं। और आपका मैं तो यही बोलूँगा कि अगर आप लोग खरीद सकते हैं, उस कैपेबल हैं तो खरीद लीजिए, बहुत अच्छी चीज़ है। क्योंकि apple कोई एक ऐसी छोटी ब्रांड नहीं है जो आपका पाँच दस हज़ार या पंद्रह हज़ार के फ़ोन बना रही है, फिर उसके बाद उनके साथ ईयरफोन नहीं दे रही है और ईयरफोन बना के निकाल दिए दो तीन हज़ार चार हज़ार पाँच हज़ार के। वो एक बड़ी ब्रांड है जो एक लाख डेढ़ लाख और आपका पौने दो लाख के फ़ोन बना रही है, तो उसके लिए हेडफोन निकालना कोई बड़ी बात नहीं है साठ हज़ार रुपये के। और साठ हज़ार के भी इंडिया के अंदर इसलिए हैं क्योंकि यहाँ पर कस्टम्स हैं, आपका ड्यूटीज़, कस्टम ड्यूटीज़ वगैरह हैं और आपका टैक्सेस लगते हैं, तो उसके बाद यहाँ पर आने के बाद चीज़ों की प्राइस वैसे ही बढ़ जाती है। अगर बात करें यूएस वगैरह में तो वहाँ पर आपको फोर्टी थाउजेंड के मिल जाएंगे, यहाँ पर आपको साठ के मिलेंगे, यानी बीस हज़ार रुपये तो ऐसे ही बढ़ गए। तो अगर चालीस हज़ार का जो ईयर हेडफोन निकाला इन्होंने, वो उनकी ब्रांड वैल्यू के हिसाब से ही है, क्योंकि ब्रांड वैल्यू बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, आपका जो डिज़ाइनिंग और आपका प्रोडक्शन होता है, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो एक प्रोडक्ट को बहुत ज़्यादा कॉस्टली बना देते हैं आपका। तो यही सारा एक कह सकते हैं सीन है इस हेडफोन का, और जिसको ख़रीदना है वो ख़रीद सकता है, बहुत सही चीज़ है। अभी हम लोग जज नहीं कर पाएंगे साउंड क्वालिटी और वगैरह चीज़ों को, क्योंकि कोई भी रिव्यू वगैरह नहीं आया, किसी के साथ कंपैरिजन नहीं हुआ है, तो ओवर प्राइस बोलना भी गलत होगा यहाँ पर, क्योंकि ओवर प्राइस नहीं बोल सकते जब तक इसे टेस्ट ना कर लिया जाए। तो देखते हैं जब तक कुछ रिजल्ट आते हैं, कुछ आपके रिव्यू वगैरह आते हैं, तो मैं कुछ मेरे हिसाब से होगा तो बता दूंगा। वैसे मैं तो नहीं खरीद रहा अभी, मैं अभी नहीं खरीद सकता बोल सकते हैं, तो अभी के लिए ये तो बस आज के वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई, सारी चीज़ समझ में आ गई होंगी।
और हेडफोन आपको काफ़ी अच्छे लगे होंगे और ना भी लगे होंगे, वो आपकी मर्ज़ी है, आपका ओपिनियन है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, गुड बाय।